Hello guys, this is Aman from Programming Talks. तो आज से हम एक course स्टार्ट करेंगे जिसका नाम होगा डिजाइन एनालिसिस एंड algorithm, जिसे इन शॉर्ट हम Algorithms भी बोलते हैं। और ये course कम्प्लीटली हिंदी में होगा, मींस जो मैं वॉइस ओवर करूँगा वो हिंदी में होगा और बाद बाकी स्लाइड या नोट्स जो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा वो सारा इंग्लिश में होगा। अब ये वीडियो course का इंट्रोडक्टरी वीडियो है, बस आपको course के बारे में इंट्रोड्यूस कराऊंगा कि हम आगे क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। सो गाइज, ये course बेसिकली लैंग्वेज इंडिपेंडेंट है, बट इन फ्यूचर अगर कभी भी हमें सूडो कोर्स लिखने की ज़रूरत पड़ी तो वहाँ पर हमें सी या सी प्लस प्लस की बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है। तो इस course का ओनली प्रीरिक्विजिट यही है कि आपको सी या सी प्लस प्लस का बेसिक सिंटैक्स पता हो, बस। तो गाइज, इस course में हम यही चीज़ फोकस करेंगे कि हम बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करें और एक एडवांस लेवल पर ख़त्म करें जाके। And our design analysis algorithm tutorial include all topic of algorithms. Means अब इसमें एक भी कॉन्सेप्ट ऐसा नहीं होगा जो आपको लगेगा कि मैंने पढ़ाया नहीं है। अब इस course में मोस्ट प्रॉब्ली 99% कॉन्सेप्ट हम इस course में कवर करेंगे। एक परसेंट की मैं नहीं बोल रहा, शायद कोई कॉन्सेप्ट रह जाए, लेकिन अगर वो भी मुझे लगेगा रह रहा है तो मैं उसके लिए भी वीडियो बना दूंगा। तो मेरी तरफ से एक भी कॉन्सेप्ट छूटने वाला नहीं है इस course में, सारे टॉपिक कवर होंगे इसमें। बेसिकली इस टॉपिक में 23 सब टॉपिक्स हैं जिनका नाम आगे मैंने मेंशन किया है, हम आगे देखेंगे कौन-कौन से हैं टॉपिक्स। अब यार इस course को डिज़ाइन करते टाइम मैंने दो चीज़ों पर फोकस किया, वो ये आपका GATE यूजीसी नेट का सिलेबस इसमें कम्प्लीटली कवर हो, एंड सेकंड यार जब भी हम Competitive Programming करते हैं तो चाहे वो कोड फोर्सेस पे करें या कोड सेफ पे करें, तो उसमें वो लोग चैलेंज कंडक्ट कराते हैं और उन तो उन चैलेंज के क्वेश्चन में algorithm के काफ़ी कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से यूज कराए जाते हैं। तो गाइस इस course में Competitive Programming के हम सारे कॉन्सेप्ट कवर करेंगे जो algorithm से रिलेटेड हैं। तो गाइस अभी हम देखेंगे GATE का सिलेबस क्या है और उसके बाद देखेंगे हम इस course में क्या-क्या कवर करेंगे। तो गाइस बेसिकली मैं ये चाहता हूँ जब भी हम इस course को कंप्लीट करें तब हम जब GATE के सिलेबस से कंपेयर करें तो हम एक स्टेप आगे खड़े हों ताकि हमें एग्जाम के टाइम आसानी हो। एंड ये रहा आपका GATE का syllabus: searching, sorting, hashing, asymptotic, worst case, time and space complexity, algorithm design technique जिसमें हम greedy, dynamic programming and divide and conquer सारी स्ट्रेटजी अच्छे से कवर करेंगे। Graph search, minimum spanning tree that is MST and shortest path. ये तो आपका हुआ GATE का सिलेबस। अब जो हम कवर करेंगे इस course में वो ये रहा: algorithm introduction, asymptotic analysis, recursion, divide and conquer, analysis of sorting, sorting in linear time. Sorting means sorting जितनी भी होगी वो सारे हम अच्छे से कवर करेंगे, एक एक Sorting को काफ़ी अच्छे से एनालिसिस करेंगे इसमें। Lower bound theory, hashing, binary search tree and RBT, red black tree. उसके बाद Dynamic Programming के कंसेप्ट करेंगे, greedy algorithm, backtracking, MST means minimum spanning tree, वो सारे हम यहाँ पे अच्छे से कवर करेंगे। Shortest path and all pair of shortest path, maximum flow, Sorting Networks, Complexity Theory and Approximation Algorithm, String Matching. अब ये टॉपिक हुए आपके algorithm से रिलेटेड। उसके बाद जब हम course को कंप्लीट कर लेंगे तो हम मूव करेंगे क्वेश्चन आंसर सेशन पर। एंड ट्वेंटी फोर्थ टॉपिक जो हम कवर करेंगे वो होगा interview question related to algorithms. अब ये गाइज इस course के बारे में आपको एक चीज़ और बता दूं, ये course आपको बिल्कुल पेड course की फील देगा, क्योंकि इसमें हर टॉपिक कंप्लीट होने के बाद मैं आपको असाइनमेंट दूंगा और हर लेक्चर कंप्लीट होने के बाद मैं आपको उस क्लास के नोट्स दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वो आपको डाउनलोड करने हैं। एंड एक रेगुलर इंटरवल के बाद आपको उन चीज़ों को रिवाइज करना है और उसके बाद आप देखिए आपका algorithm टिप्स पे होगा, ये मेरी गारंटी है आपसे। और गाइज ये course मैं जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगा कंप्लीट हो जाए। एंड गाइज ये course काफ़ी बड़ा हो सकता है, लेकिन आपको इसमें क्वालिटी कंटेंट मिलेगा आपको, तो आपको बस स्टिक रहना है इससे। तो गाइज अब चैनल नया है, अब आपको तीन चीज़ें करनी है, लाइक कर देना वीडियो को और सब्सक्राइब कर देना, और वैसे शेयर कोई करता नहीं है, अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, वो मेरे मोटिवेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होगी। ओके, थैंक यू दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।